हेलो दोस्तों, जय श्री माता जी और वेरी गुड मॉर्निंग। तो यहाँ पर जो है मैं अभी फूलने के लिए रख रही हूँ, dosa बनाऊंगी कल, तो उसी का यहाँ पे तैयारी चल रहा है। और हम जो है dosa एक दिन पहले ही बनाने के लिए इसका तैयारी शुरू कर देते हैं। तो यहाँ पर जो है हम मोटा वाला चावल लिए हैं और उड़द दाल और चना दाल थोड़ा सा और थोड़ा सा मेथी लिए हैं। ये चारों चीज़ को जो है हम अच्छे से फूलने के लिए रख देंगे और शाम तक अच्छा से फूल जाएगा। उसके बाद इसको हम पेस्ट बना के फिर रात भर के लिए रख देंगे, खमीर इस, इसका निकलेगा। उसके बाद यहाँ पर हम बनाते हैं रोटी सब्जी, जो कि कुसुम का पापा को हम टिफ़िन देते हैं। है तो रोटी ही कुसुम का पापा ज़्यादा पसंद करते हैं, तो रोटी बन चुका था। और यहाँ पे हम लोग सोचे थे कि आज हम लोग को dosa खाने का मन था, इडली खाने का मन था, तो हम सूजी का ही इडली बनाए हैं। और यहाँ पर जो है सांभर भी बना रहे हैं और चटनी भी बनाए हैं, जो कि हम शुरू में दिखाए हैं कि चटनी में हम छौंक लगा रहे थे। और चना दाल और बादाम का हम बनाए हैं चटनी, और थोड़ा सा ज़्यादा ही बनाए हैं क्योंकि कल भी हम लोग को खाना है इसी वजह से। और यहाँ पर जो है जो भी सब्जी मेरे पास था हम उसी सब्जी से हम बना रहे हैं। और यहाँ पे सारा मसाला फ्राई हो चुका था। उसके बाद हम यहाँ पे मीठा में डाल रहे हैं गुड़। गुड़ डालने से इसका टेस्ट और अच्छा लगता है, चीनी से अच्छा गुड़ डालने से लगता है। और यहाँ पर जो है हम खट खटाई में हम डाले हैं इसमें, खटाई मतलब खट्टा जो होता है सामान में थोड़ा सा खट्टा लगता है, तो हम यहाँ पे इमली का चटनी जो हम बना के रखते हैं फ्रिज में ही मेरा रहता है, तो उसी से वहीं से हम एक चम्मच हम डाल लिए थे। और यहाँ पर देखिए सूजी का इडली बन चुका था। उसके बाद ये है दूसरा दिन का सुबह का टाइम है। और यहाँ पर देखिए रात भर के लिए हम रख दिए थे इसका पेस्ट बना के, dosa का बैटर है ये। तो हम सारा तो अभी नहीं बनाएंगे, बस कुछ जो है थोड़ा सा हम निकाल के रख लिए हैं, फ्रिज में रखे हैं, लेकिन उसमें हम नमक नहीं डाले हैं। और यहाँ पर जो है हम आलू का भी एक मसाला बनाए हैं, जो कि dosa के अंदर जो मसाला लगता है वो, लेकिन हम जो है dosa के अंदर हम नहीं लगाएंगे, बस साइड में दे देंगे। तो यहाँ पे तवा गरम हो गया था, फिर हम तवा को ठंडा किए पानी के साथ और एक कपड़ा से साफ कर लिए हैं। अभी हम इसको अच्छा से फैला लेंगे और सबको हम गरम-गरम dosa देंगे खाने के लिए। लेकिन dosa का जो पैन होता है थोड़ा सा बड़ा होता है, ऐसे तो छोटा में भी हो जाता है, बस साइज में थोड़ा सा छोटा dosa होता है। ऐसे तो मार्केट में बड़ा बड़ा साइज का मिलता है, लेकिन हाँ खाने में अच्छा लगा, एकदम खास्ता भी बना था और अच्छा भी लगा खाने में। और ऐसे तो हम सूजी का ही ज़्यादातर इडली बनाते हैं और हमको मतलब इडली जो है हम कभी चावल का बनाए नहीं है, लेकिन इस बार सोचे हैं कि ट्राई करेंगे। तो यहाँ पर देखिए कल जो हम बनाए थे थोड़ा सा ज़्यादा ही बोले थे कि बनाए हैं और फ्रिज में रख दिए थे। तो सुबह में हम रोटी सब्जी बना के कुसुम का पापा को कल भी दिए हैं और आज भी दिए हैं। बस सब्जी चेंज होता है लेकिन रोटी चेंज नहीं होता है। रोटी तो हम रोज़ बनाते ही हैं, लेकिन सब्जी में कभी कुसुम का पापा को भुजिया देते हैं, कभी परवल आलू का सब्जी देते हैं।
और dosa ये सब कुसुम का पापा को पसंद होता नहीं है, इसीलिए हम लोग ये सब पसंद करते हैं। और यहाँ पर देखिए dosa जो है कितना अच्छा से निकल रहा है, बहुत ही अच्छा बना भी है। तो चलिए फिर जल्दी ही मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।